प्यारे दोस्तों नमस्कार और एक बार आपका पुनः स्वागत है आपके अपने YouTube channel RANA SIRCLASSES में। आज उत्तराखंड ड्राइवर भर्ती परीक्षा थी, जिसका बहुत से छात्र छात्राओं ने मुझे पेपर भेजकर इस पेपर को सॉल्व करने की लिए डिमांड की है। उन्हीं की इस अपेक्षा पे मैं ये पेपर सॉल्व करके आप तक पहुंचा रहा हूं, ताकि आप लोग अपनी आंसर की को जांच सकें। पेपर को बहुत ही जांच परख के बाद सॉल्व किया गया है, किंतु हो सकता है इसमें बमुश्किल दो चार क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं, तो आप इस अनुसार अपनी मेरिट को तैयार कर सकते हैं। तो आइए समझते हैं इस पेपर को। पहला क्वेश्चन जो आपका था वो था, द्वारहाट मंदिर समूह बनवाया गया है। चार ऑप्शन थे, आप ऑप्शन पे अगर मैं बात करूंगा तो काफ़ी बड़ा वीडियो हो जाएगा। सीधा उत्तर पे देख लेते हैं। जो बी वाला ऑप्शन है कत्यूरी राजाओं के द्वारा, ये इसका सही जवाब है। इस प्रकार पहले का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी। दूसरा प्रश्न था, इंजन में इंजन में कैम शाफ्ट लगी रहती है, कैम शाफ्ट लगी रहती है, किसके साथ लगी रहती है? चार ऑप्शन थे, उसमें जो ऑप्शन नंबर सी है क्रैंक शाफ्ट के समांतर, यानी कि उसके पैरेलल में ये लगी रहती है। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। तीसरा प्रश्न जो आपके सम्मुख था वो था, उत्तराखंड की डॉक्टर माधुरी बड़थ्वाल को 2022 ईस्वी में सम्मानित किया गया, कौन से पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है? तो इसका भी जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन भारत में ऑफ रोड कार रैली चालक नहीं है? तो बहुत ही अच्छा सवाल ये दिया गया था और इसका भी जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी विक्कू विनयाक्रम। बाकी तीनों जो ड्राइवर हैं वो उत्तराखंड उत, सॉरी वो भारत के ड्राइवर हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, दिए गए आज्ञापक संकेत का अर्थ है। जो ये चिन्ह दिया गया है इसका सीधा सीधा अर्थ होता है आगे चलना, यानी कि आप जहां चल रहे हैं उस तरफ चलते रहें, या फिर दाएं मुड़ना अनिवार्य है, दाएं मुड़ के आप अपना रुकना चाहते हैं तो रुक सकते हैं, और आगे चलते रहना है या दाएं मुड़ना, ये इसका इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, उत्तराखंड में प्रजामंडल आंदोलन प्रारंभ किया था, किसने ये प्रारंभ किया था? बहुत से लोगों ने इसका सही सही गलत जवाब दिया है। इसका जो सही जवाब है वो है option number D Shridev Suman. Shridev Suman ने ये आंदोलन प्रारंभ किया था। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, तंबाकू निषेध दिवस कब होता है? अभी कुछ दिन पूर्व ही तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया था, तो इस प्रकार 31 मई को यह तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए सातवें का सही होगा। आठवां प्रश्न था, अर्जुन अवार्ड से सम्मानित श्री सुरेंद्र सिंह कनवासी किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो आपको मालूम होना चाहिए कि सुरेंद्र सिंह कनवासी जी चमोली के कर्णप्रयाग के रहने वाले हैं और नौकायन के क्षेत्र से ये संबंधित हैं। अभी कुछ दिन पूर्व ही उन्होंने कुछ ज़मीन विवाद के कारण उन्होंने अपने सम्मान को वापस करने की बात की है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, ऑटोमोबाइल में बैटरी का मुख्य कार्य क्या है? तो जो ये प्रश्न है इसका जो सही जवाब था ये भी ऑप्शन नंबर सी था, इंजन स्टार्ट करते समय स्टार्टर मोटर को चालू करने के लिए अत्यधिक मात्रा में विद्युत की आपूर्ति करना। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था दसवां प्रश्न, एक दिशा में तीन लेन वाले कैरिज वे परिवहन मार्ग पर भारी वाहन किस लेन पर चलाया जाएगा? तो आपको मालूम होना चाहिए टू वे हो या थ्री वे हो, जो भारी वाहन होते हैं वो हमेशा बाईं ओर चलने चाहिए। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा दसवें प्रश्न का। ग्यारहवां प्रश्न था, कटारमल के सूर्य मंदिर का निर्माण किस युग काल में किया गया? तो इसका भी ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, एक व्यक्ति जिसे वाहन चलाने की वैध अनुज्ञप्ति जारी नहीं की गई है, वाहन चलाता है तो दंडित किया जा सकता है। तो जो ये प्रश्न है इसका, क्योंकि अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग प्रकार के नियम हैं और अलग-अलग नियम दिख रहे हैं, तो वैसे तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होना चाहिए, किंतु इसका ऑप्शन डी भी सही जवाब हो सकता है, तो वो आंसर की आने के बाद ही सही पता चलेगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न जो हमारे पास था वो था, इंजन तेल में चिपचिपाहट यानी कि संयंता में परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है? तो यह भी बहुत से लोगों ने गलत किया है। इसका जो सही कारण है वो होता है टेम्परेचर यानी कि ताप। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, विश्व में एचआईवी संक्रमित में भारत की स्थिति है। भारत आपको मालूम होना चाहिए तीसरे स्थान पर है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, मोटर वाहन अधिनियम 1988 के अधीन ओमनी बस से तात्पर्य है। तो ओमनी बस से क्या तात्पर्य है? इसका सही जवाब जो है वो है ऑप्शन नंबर बी, चालक को छोड़कर छः से अधिक यात्रियों को ले जाने के लिए निर्मित या अनुकूलित कोई भी मोटर वाहन। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, टिहरी रियासत में कीर्ति नगर आंदोलन कब हुआ था? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी, सन 1948 में।
नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, एचआईवी पॉजिटिव व्यक्तियों के लिए प्रतीक चिन्ह होता है, आप सभी जानते हैं लाल रिबन का चिन्ह होता है। नेक्स्ट, वाहनों में भारत स्टेज मानक प्राथमिक रूप से दर्शाता है। भारत स्टेज मानक जिसे आप B S six, B S four इस प्रकार से जानते हैं। इसका जो सही जवाब है अट्ठारहवें प्रश्न का ये होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, वायु प्रदूषक की मात्रा इंजन द्वारा, यानी कि उसको कम करने के लिए यह काउ काम में लिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा आठ तीन के अनुसार परिवहन वाहन चलाने के लिए प्रत्येक आवेदन के साथ संलग्नित होता है। आपको मालूम होना चाहिए चिकित्सा प्रमाण पत्र संलग्नित इसमें किया जाता है। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। प्रश्न नंबर बीस आपके पास था, उत्तराखंड में हस्तशिल्प व हथकरघा के विकास हेतु क्राफ्ट डिजाइन केंद्र की स्थापना की गई है। ऑप्शन नंबर डी सही है इसका, काशीपुर में की गई है। इक्कीसवां प्रश्न था, पेट्रोल इंजन को जाना जाता है, बिल्कुल सही, एसआई इंजन से, ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने ये किया है बिल्कुल सही जवाब किया है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, नीचे दिए गए अब इस संकेत में आपने बताना है, तो इसका जो सही जवाब है वो होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, मार्ग अवरुद्ध है। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी बीमारियां अशुद्ध जल के कारण होती है? तो जितनी भी बीमारियां ये दी गई है सभी अशुद्ध जल से होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न, राजभवन नैनीताल की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? तो ये आपको ध्यान होना चाहिए, सन अट्ठारह सौ सत्तानबे में ये स्थापना, इसकी नींव रखी गई थी और उन्नीस सौ नब्बे अठारह सौ नब्बे में ये बनकर तैयार हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम अंजनी सैन टिहरी गढ़वाल के संस्थापक थे, तो कौन थे? स्वामी मनमथन जी इसके संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न था, Himalayan institute hospital trust Jolly Grant की स्थापना की। ये जवाब तो इन्होंने सही देने की कोशिश की है, किंतु जवाब जो सही जवाब है वो है option number D Swami Ram. ठीक है, राम स्वामी नहीं, स्वामी राम। तो इस प्रकार छब्बीसवें का ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, गढ़वाल नरेशों की राजधानी रहा चांदपुर गढ़ी नामक स्थान निम्न में से सबसे निकट है। तो गैरसैंण और चमोली के ये बिल्कुल बीच में है, गैरसैंण से और चमोली से इसकी दूरी देखी जाए तो चालीस बयालीस किलोमीटर के आसपास बैठती है दोनों ही जगह से। तो गैरसैंण से या चमोली से अब किस हिसाब से ये क्वेश्चन पूछा है, इस अनुसार इसका आंसर वैसे मेरे हिसाब से गैरसैंण इसका सही उत्तर होना चाहिए, क्योंकि गैरसैंण से अड़तीस से चालीस किलोमीटर और चमोली से चालीस से बयालीस किलोमीटर के आसपास इसकी दूरी बैठती है।
तो ए या बी आंसर की में डिपेंड करेगा कहाँ आता है, पर सत्ताईसवें का ए या बी आप वैसे ए एग्जैक्ट सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है, पंवार वंश को एक अन्य नाम से जाना जाता है, तो इसे कनक वंश के नाम से जाना जा सकता है, क्योंकि कनकपाल को भी पंवार वंश का संस्थापक माना जाता है कहीं इतिहासकारों के द्वारा। तो नेक्स्ट प्रश्न है, मोटर वाहन अधिनियम 1988 के अधीन खतरनाक स्थिति में वाहन को खड़ा करना दंडनीय है। बिल्कुल सही जवाब है यह है धारा 122, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। कनेक्टिंग रॉड को पिस्टन से जोड़ा जाता है, पिस्टन पिन के द्वारा जोड़ा जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही जवाब होगा। तंबाकू की लत होती है किसके द्वारा होती है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए, तंबाकू की लत जो है निकोटीन के कारण होती है, निकोटीन के कारण तंबाकू की लत होती है। ऑप्शन नंबर सॉरी अगला प्रश्न था, किसी वाहन में टैकोमीटर मापन करता है, किस चीज़ का मापन करता है? यह इंजन के जो आरपीएम होता है उसका मापन करता है टैकोमीटर। अगला प्रश्न था, उत्तराखंड के किस शहर का पुराना नाम ग्रास्टीनगंज है? तो यह टनकपुर का पुराना नाम है ग्रास्टीनगंज। इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, ट्यूब ट्यूब वाले टायर की अपेक्षा बिना ट्यूब वाले या ट्यूबलेस टायर का लाभ है। बेहतर ईंधन क्षमता, फ्लैट चलने की कम संभावना, वायु का धीमा रिसाव। तो इसके तीनों ही सही ऑप्शन है। इस प्रकार उपयुक्त सभी डी वाला ऑप्शन इसका सही होना चाहिए चौंतीसवें प्रश्न का। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, भारत में पद पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट, तो आप सभी जानते हैं option number A Devendra Jhajharia इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न, 100 मील रक्त में अल्कोहल की कौन सी न्यूनतम मात्रा है जो पाए जाने पर चालक को मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा एक सौ पचासी के अधीन दंडित किया जा सकता है? तो ये ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, 30 मिलीग्राम से अधिक की मात्रा पर अगर आपके रक्त में 100 मिलीलीटर रक्त में ये मात्रा पाई जाती है तो आपको दंडित किया जा सकता है अल्कोहल के मामले में। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, भारत सरकार द्वारा फूलों की घाटी को राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। इसका जो सही जवाब है वह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उन्नीस सौ जो 1982 है इसमें इसे राष्ट्रीय धरोहर के रूप में घोषित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास है, ब्रेक फ्लूइड का मुख्य कार्य है, तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर ए और डी दोनों ही हो सकते हैं। मेरे हिसाब से इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, मोटर वाहन अधिनियम 1988 के अधीन ई गाड़ी और ई रिक्शा से तात्पर्य है। तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है, ई गाड़ी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, वाहन के टायर के नामकरण में एक सौ पैंतालीस ओब्लिक सेवेंटी आर ट्वेल्व में आर का आशय है, तो यह रेडियल टायर का प्रकार है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, स्वर्णिम घंटा क्या है? तो आप जानते हैं जब कोई आपातकालीन स्थिति आती है उस दौरान जो पहला एक घंटा होता है वही स्वर्णिम घंटा माना जाता है। आपातकाल के दौरान अगर किसी को कोई एक्सीडेंट हुआ है, कुछ हुआ है, तो उस समय पहले घंटे को स्वर्णिम घंटा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। उसके बाद अगला प्रश्न आपके पास था, मध्यकालीन उत्तराखंड में सिरतान व्यवस्था किससे संबंधित थी? तो यह कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इसमें भी कई उत्तर आ रहे हैं, इसमें मैं किसी भी उत्तर को सही उत्तर के रूप में नहीं दर्शाऊंगा, आप इसको आंसर किए आने के बाद देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, गोमती सरयू नदी के संगम पर उत्तराखंड का कौन सा मंदिर स्थित है? तो यह बागेश्वर में बागनाथ मंदिर स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 ईस्वी के दौरान प्रथम गढ़वाल राइफल के नायक थे। तो आप सभी जानते हैं दरबान सिंह नेगी जी उस समय के नायक थे। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास है, हारुल उत्तराखंड की किस जनजाति का नृत्य है? तो हारुल जो है वो जौनसारी जनजाति का नृत्य है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, इस संकेत को पहचानना था आपने, इसका क्या अर्थ है? तो जो ये संकेत है इसका अर्थ है सीधे सीधे गाड़ी को रोकना या खड़ा करना इसमें मना होता है। नीले कलर के चिन्ह में ये इस प्रकार का क्रॉस बना होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, उत्तराखंड का हरेला पर्व संबंधित है। आप सभी जानते हैं पौधारोपण से कुमाऊं की तरफ बहुत धूमधाम से इसे मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके पास था, परिवहन वाहन चालन के लिए लाइसेंस की वैधता होती है, तो यह तीन वर्ष के लिए होती है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा।
सॉरी उनपचासवां प्रश्न आपके पास था, जो कोई सुरक्षा बेल्ट पहने बिना मोटर वाहन चलाता है निम्न जुर्माने से दंडित किया जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है, ऑप्शन नंबर ए एक हज़ार रुपये से। और अंतिम प्रश्न आपके पास था, अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 1821 में सबसे प्रथम जेल इसे उत्तराखंड की माना जाता है, जिसकी स्थापना 1821 में की गई थी। तो आशा और उम्मीद है कि आपके बहुत से प्रश्न सही हुए होंगे और आप इस परीक्षा को क्वालिफाई करने जा रहे होंगे। इस उम्मीद के साथ, इन शुभकामनाओं के साथ आपसे पुनः मुलाकात होती है किसी नेक्स्ट पेपर के कुछ सॉल्यूशन के साथ। आप लोगों ने मुझे सुना और मुझसे जुड़े रहने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। जितने भी आपके सगे संबंधी हैं जो जिन्होंने ये परीक्षा दी है, उसे इस वीडियो को अवश्य शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ ले सके और आगे आने वाली परीक्षाओं के लिए भी ये लाभान्वित हो सकते हैं। काफ़ी प्रश्न ऐसे हैं जो केवल ड्राइवर की परीक्षा से संबंधित हैं, किंतु उत्तराखंड सामान्य ज्ञान से भी बहुत से क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें बताए गए हैं, तो आप लोग उसका लाभ ले सकते हैं और दूसरों को भी दे सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका एक बार पुनः धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।